से जो निकलता है, रिमोट कंट्रोलर से जो निकलता है, रिमोट से कंट्रोलर से जो निकलता है, वो अवरक्त किरण है। आंसर बता दो जल्दी से क्या हो जाएगा? पराबैंगनी किरण। अब पराबैंगनी किरण किसके द्वारा अवशोषित हो जाता है? ओजोन परत के द्वारा। ओजोन परत किस मंडल में है? समताप मंडल में। आंसर। आंसर, हवा में ध्वनि तरंग क्या है? देखो चला एकदम जल्दी से बता दो, जल्दी अभी तुरंत बताएं, हवा में, हवा में ध्वनि तरंग क्या है? अनुदैर्ध्य। अब बाद बाकी जितना तरंग है ना, बाद बाकी जितना तरंग है, चाहे वो प्रकाश तरंग है, विद्युत चुंबकीय तरंग है, गामा है, एक्स है, पराबैंगनी है, दृश्य है, अवरक्त है, सूक्ष्म है, रेडियो है, दीर्घ है, सब के सब अनुप्रस्थ है। जल्दी से लिख, ध्वनि अनुदैर्ध्य है। ध्वनि क्या है मेरे दोस्त? अनुदैर्ध्य है। एक और आंसर बता दो क्या हो जाएगा, व्हाट इज आंसर? कहते हैं अधोजल। देखो चला हम लोग दो घंटा पार कर चुके हैं और बच्चों की संख्या एकदम बनी हुई है, बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं एकदम। चला आपके संस्कारों के लिए आपको नमन है, आपके माँ पिताजी ने जो आपको ये पढ़ने का संस्कार दिया उसके लिए आपको एक सौ बार नमन है। ये होता है मेरे दोस्त संस्कार, जो आपको पढ़ने की प्रेरणा दे रहा है उनको थैंक यू बोलिए कि आपको उन्होंने इस तरीके से पाला कि आज आप पढ़ाई के प्रति इच्छुक है। कहते हैं मेरे दोस्त अधोजल वस्तुओं, अंडर वाटर ऑब्जेक्ट्स की दूरी, दिशा, चाल मापने के लिए, देखो ये हमेशा ध्यान रखना, एक होता है सोनार, एक होता है रेडार। देख लो मेरी जान, क्वेश्चन नंबर दे दे के आप लिखिएगा तो ज्यादा बेहतर होगा। एक होता है रेडार, रेडार क्या करता है? स्थल पर चीजों को खोजता है। आ सोनार जो है ये पानी में चीजों को खोजता है, ये स्थल पर खोजता है, इसमें रेडियो तरंग का यूज होता है, इसमें रेडियो तरंग का यूज होता है और पानी में खोजता है, और इसमें अल्ट्रासाउंड पराश्रव्य तरंग का यूज होता है, इसमें चला पराश्रव्य तरंग का यूज होता है। मेसर और सीआरओ का कोई काम नहीं है, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप कहते हैं इसको। रेडार का radio detection and ranging system, sonar का sound navigation and ranging system, सबको पता है। दोनों जो है ये भी चला परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है और ये भी परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है, सोनार भी। लेकिन चला सोनार में साउंड का यूज होता है, पराश्रव्य तरंग का, और रेडार में स्थल पर चीजों को खोजने के लिए इसमें रेडियो तरंग का यूज होता है। जल्दी से अब आंसर बता दीजिए क्या हो जाएगा, व्हाट इज आंसर? अधोजल वस्तुओं की दूरी यानी अधोजल यानी जल के अंदर अगर कुछ भी आपको नापना है, sonar is the right answer. ये दोनों का कोई काम नहीं है आपको। कहेगा रेडार स्थल पर चीजों को खोजता है, रेडियो तरंग यूज करते हैं, परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। सोनार पानी में चीजों को खोजता है, पराश्रव्य तरंग का उपयोग करते हैं, यह भी परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। आंसर चलेगा। आंसर बताओ। अगला, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखो कहता है एक छात्र, एक pin hole camera, pin hole camera में कैसा प्रतिबिंब बनता है? इसका लिख लो, याद रखना, वास्तविक और उल्टा, उल्टा और पार्श्व उल्टा। एकदम चला NCERT का सवाल है, वास्तविक उल्टा और पार्श्व उल्टा। देखो उल्टा का मतलब तो उल्टा हो गया, पार्श्व उल्टा का मतलब वह लेफ्ट का राइट दिखेगा और राइट का लेफ्ट दिखेगा। अब देख लो इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आंसर। पिन होल कैमरे में जो प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा बनेगा? चला पिन होल कैमरे में लिख लो वास्तविक उल्टा और पार्श्व उल्टा। तो देख लो उल्टा होना चाहिए, कह रहा है इसका उल्टा, इसका उल्टा खोजो, तो उल्टा खोजो तो ये तो होगा नहीं, ये तो मेरी जाने मोहब्बत होगा नहीं, क्योंकि ये सीधा है, ये भी सीधा है। अब ये उल्टा है और ये भी उल्टा है, तो पार्श्व उल्टा भी होना चाहिए। मतलब अगर ये सीधा उल्टा हो जाता है इसे तो ऐसे नहीं होगा। बताओ आंसर क्या होगा? B for ball is the right answer, ये आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये देखो पार्श्व उल्टा नहीं है, लेफ्ट में है, इसमें भी लेफ्ट में है, लेफ्ट का राइट दिखता है, तो इसमें लेफ्ट में है तो इसमें राइट में होना चाहिए। इसमें देखो लेफ्ट में है, इसमें भी लेफ्ट में है, तो ये लेफ्ट है, ये लेफ्ट है, तो इसमें राइट होना चाहिए, तब ना पार्श्व उल्टा होगा, उल्टा तो होना ही चाहिए। तो आंसर जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा, व्हाट इज द आंसर? हो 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 हम्म, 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 हम्म। अगला प्रश्न क्या हो जाएगा जल्दी से बता दीजिए, व्हाट इज द आंसर? हेने और एक क्वेश्चन अभी चला, एकदम अच्छे अच्छे प्रश्न आपको अभी मिलने वाले हैं लाइट चैप्टर के। Light is a very very important topic. एक सीधा और बड़ा प्रतिबिंब किसके द्वारा बनाया जा सकता है? सीधा भी और बड़ा भी, बताइए क्या हो जाएगा आंसर। देखो चला, ये तो सबको पता है कि उत्तल दर्पण में तो छोटा प्रतिबिंब बनता है, उत्तल दर्पण में चला छोटा प्रतिबिंब बनता है, तो ये तो आंसर होने से रहा। अवतल दर्पण हो जाएगा, समतल दर्पण में बराबर प्रतिबिंब बनता है। आंसर बता दो क्या हो जाएगा। समतल दर्पण की अगर बात करोगे तो इसमें बराबर प्रतिबिंब बनता है, तो बराबर प्रतिबिंब बनता है। और यहाँ अवतल, उत्तल, अवतल दोनों होते, फिर उत्तल दर्पण में हमने अभी तुरंत कहा है केवल छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो आंसर जल्दी से बता दो क्या हो जाएगा। एक सीधा और बड़ा प्रतिबिंब किसके द्वारा बनाया जाता है? तो सीधा और बड़ा तो भैया यहीं से बनेगा। सीधा और बड़ा जो है, सीधा और बड़ा, बड़ा की ही बात कर लो खाली, तो इसी में केवल बड़ा बनता है। अब आंसर बता दो जल्दी से क्या हो जाएगा, व्हाट इज द आंसर? अच्छा चलो एक छोटा सा क्वेश्चन देते हैं तुमको। अभिसारी दर्पण किसको कहते हैं? एकदम छोटा पिद्दी वाला अभिसारी दर्पण, देखते हैं हमारे चलवा सब बना पाता है कि नहीं। अवतल दर्पण को, अवतल दर्पण को, या दूसरा हो जाएगा उत्तल दर्पण को। जो न, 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 न। अभिसारी दर्पण किसको कहते हैं? अवतल दर्पण को कि उत्तल दर्पण को?
जल्दी बता चला। हम तुम्हें इतना क्या लिखा है, अच्छा वो गाना गा रहे हैं, हम तुम्हें इतना प्यार करेंगे कि लोग हमें याद। अवतल दर्पण इज द राइट आंसर। चलो जल्दी से बता दो, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर बासठ की ओर। आहा हा, ये क्वेश्चन चला पूछबे करेगा, एकरा बढ़िया से देख लो एकदम, न तो गड़बड़ा जाएगा। एक फिगर को हम कर देते हैं बड़ा, इन्हें और फिगर। आ देखो तो मैथ देखते हैं क्या कर कर बढ़िया है। चित्र में दर्शाया NCERT, सुगंध आ रही है इस क्वेश्चन से, खुशबू एकदम समझो, आ, की कहते हैं ओकरा, छेना, रसगुल्ला। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है मेरी जान कि ये दर्पण है, ये दर्पण है, बहुत बढ़िया बात। इसमें चला ये कलई किया हुआ है, कलई किया हुआ है, ये कलई किया हुआ है, यहां पर ए नाम दे दिया है, यहां पर बी दे दिया है, और ये एंगल दे दिया है नब्बे डिग्री। बहुत बढ़िया बात। ये जो कोण दिया है तुमको, ये आपतित किरण है, ये अभिलंब है, ये कोण तुमको दे दिया है पच्चीस डिग्री, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, चित्र में दर्शाए अनुसार ए और बी एक दूसरे के लंबवत है। ये ए और बी ये दो दर्पण है, एक दूसरे के लंबवत है, यहाँ नब्बे डिग्री बनता है। दर्पण ए पर प्रकाश का कोई किरण पच्चीस डिग्री पर आपतित हो रहा है, ये पच्चीस डिग्री पर आपतित हुआ, जो परावर्तन के पश्चात बी पर आपतित होता है, किसी इस किरण का परावर्तन कोण क्या होगा? देख लो, ये परावर्तन के पश्चात यहां जाएगा, यहां से फिर यहां आएगा। बहुत बढ़िया बात। ये परावर्तन कोण मांग रहा है, ये वाला, ये वाला कोण मांग रहा है, यही ना मांग रहा है रे, ये वाला कोण मांग रहा है। आपको पता है आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो ये अगर पच्चीस है तो ये भी आपका कितना हो जाएगा पच्चीस, और ये पच्चीस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये, क्यों पैंसठ हो जाएगा, ये पैंसठ हो जाएगा। आ ई कितना हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा नब्बे होगा, ये नब्बे होगा तो ये पच्चीस, ये पैंसठ, ई कितना पच्चीस, आ ई पच्चीस होगा तो ये पैंसठ हो जाएगा, आ ई पैंसठ होगा तो ये पैंसठ हो जाएगा। देखो तुम बना पाते हो कि नहीं, हम एक बार और सिखाते हैं, अब बढ़िया से सीखने की कोशिश करना, एकदम चला बढ़िया से सीखने की कोशिश करना। हम आपको एक बार और सिखा देते हैं बढ़िया से, एकदम बढ़िया से। ये कोण नब्बे डिग्री तुम्हारा दिया हुआ है, ये जो कोण है मेरी जाने मोहब्बत, मेरी जाने वफा, ई ई पच्चीस है, ई पच्चीस है तो पूरा कोण अभिलंब से जो कोण बनेगा ये नब्बे डिग्री, तो ये कितना हो जाएगा पैंसठ। हाँ, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर है, तो ये भी पच्चीस, ये पच्चीस, ये पूरा हो जाएगा नब्बे, ये हो जाएगा पैंसठ, ये पैंसठ थी कितना पच्चीस, ये पच्चीस थी भी कितना पच्चीस, हाँ पैंसठ, तब ना पैंसठ पच्चीस नब्बे, तो ये हो जाएगा चला, ये हो जाएगा तुम्हारा पैंसठ, अब पैंसठ ये कितना फिर हो जाएगा पैंसठ। तो आंसर जल्दी से बता दो कितना हो जाएगा पैंसठ। ये क्वेश्चन हम तुमको देते हैं, बना के दिखाओ।
ये क्वेश्चन हम तुमको देते हैं, बना के दिखाओ। ये क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है कि दर्पण से, दर्पण से ये कोण है 25, अब कह रहा है ये कोण कितना होगा, जल्दी बता। एक ऑप्शन है तुम्हारा 25, दूसरा ऑप्शन है तुम्हारा 90, तीसरा ऑप्शन है तुम्हारा 65। बताओ, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, लेकिन ये जो आपतन कोण है ना चला, ये अभिलंब से बनता है, दर्पण से नहीं, ये ध्यान रखना। ये आपतन, आपतित किरण, ये परावर्तित किरण।
पैंसठ होगा।
आपतन कोण जो होता है ये अभिलंब से बनता है, यहाँ ये अभिलंब है, अभिलंब से ही आपतन कोण और परावर्तन कोण की गणना होती है। अभिलंब क्या होता है? किसी भी दर्पण पर लंबवत जो होता है उसी को हम लोग अभिलंब कहते हैं। बता आंसर क्या हो जाएगा, व्हाट इज आंसर? ये 25 है, ये 25 है तो कितना हो जाएगा?
बी तीन पैंसठ।
चला 25 पूरा 90 होगा, ये 65 हो जाएगा, ये 65 होगा तो ये भी ना 65 हो जाएगा।
जी सर।
आंसर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। जो तुम न, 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 न। जल्दी बता दो आंसर। चला ये बात तुम समझ लो कि वक्त है बीत जाता है, हम सबको यही बात कहते हैं हमेशा, वक्त है बीत जाएगा। कुछ लोग कहेंगे कि हमने सजा लिया तो अब मजा ले रहे हैं, कुछ लोग कहेंगे हमने मजा लिया तो सजा मिल रही है। अब आपको किस क्राइटेरिया में रहना है ये तो आपको डिसाइड करना। बस आप दो चैप्टर का ही सवाल आपका बचा हुआ है, धाई धाई हम लोग कर लेंगे। जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा, लेकिन क्वेश्चंस आपको एकदम दमदार मिलने वाले हैं। जल्दी से बता दीजिए। कहता है चित्र में किसी प्रकाश की किरण माध्यम ए, अ, से माध्यम बी में गमन करती है, ए और बी, ए के सापेक्ष बी का अपवर्तनांक कितना होगा? ए के सापेक्ष बी का अपवर्तनांक कितना होगा, जल्दी से बता दीजिए। देखो चला ये यहाँ पर दे दिया है 60 डिग्री, और ई यहाँ पर कितना दे दिया 45 डिग्री, और ई है माध्यम ए, ई है माध्यम बी, यही ना मामला है। कह रहा है ए के सापेक्ष बी, अ, माध्यम बी का, ए के सापेक्ष, जिसके सापेक्ष कहता है उसको नीचे रखते हैं, तो म्यू ए नीचे रहेगा और म्यू बी ऊपर रहेगा। और आपको पता है साइन थीटा में उल्टा होता है, sine of, sine of A, mu A है तो ऊपर हो जाएगा साइन ऑफ ए, और म्यू बी है तो साइन ऑफ बी। अब साइन ऑफ ए यानी ए का अपवर्तन कोण देखो कितना है 60 डिग्री, तो ये हो जाएगा साइन ऑफ 60 बट्टे बी का कितना है 45, बी का कितना है चला 45 ना, बी का कोण है 45 डिग्री, तो ये हो जाएगा साइन ऑफ 45। अब जल्दी से इसको सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा। जल्दी बताओ, साइन 60 कितना रूट थ्री बाई टू, और साइन 45 कितना वन बाई रूट टू, ये हो जाएगा कितना, आ, ये ऊपर चल जाएगा ना रूट थ्री रूट टू और बटा टू, आई टू टू, इसको रूट टू गुना रूट टू लिख देंगे, ये हो जाएगा रूट थ्री या बटा रूट टू। देखो तो इतना आ रहा है क्या आंसर, चला बता जल्दी से आंसर, एकदम चला देख लो। ए के सापेक्ष बी का सर मेरा डेटा खत्म हो गया, कोई बात नहीं, डेटा खत्म हुआ चला दूसरा सिम चालू कर लीजिए, हम तो चला पढ़ाएँगे आपको, लक्ष्य प्राप्त कर आपसे मिलने आएँगे। मेरे दोस्त जल्दी से बता दो, ए के सापेक्ष बी का अपवर्तनांक म्यू बी बटा म्यू ए, जिसके सापेक्ष होगा उसको नीचे, और sine B sine A, NCERT चला इतना आसान भी नहीं होगा। साइन बी, बी का मान दे दिया है, बी का कौन है 45, साइन 45 हो गया, ए हो जाएगा साइन साठ, उल्टा होता है, यहाँ म्यू बी यहाँ म्यू ए, म्यू बी होगा तो यहाँ साइन ए, और म्यू ए होगा तो यहाँ साइन बी हो जाएगा। आंसर हम्म, हम्म, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सवाल की ओर। आहा कितना आनंदमय सवाल है। हम चला सोचो, हम तो बार बार एक ही बात कहेंगे, हम अपने लक्ष्य के लिए इतना मेहनत करते हैं, अपने करियर के लिए, आपको भी करना है। हम चला, आपको पता है दस ब-, पैंसठ बच्चे थे हम लोगों के क्लास में, तो हम लोग पांच बच्चे ब-, बचते थे, वो पांचों आज प्लेस्ड है, बाकी साठ अभी तैयारी कर रहा है। भगवान से मनाओ कि अगर दो बच्चे भी क्लास में पढ़ रहे हो तो वो दूसरा बच्चा मैं बनूं। कहते हैं एक अवतल दर्पण पर आपतित सूर्य की किरणें दर्पण के सामने 15 सेंटीमीटर दूरी पर अभिसरित होती है। इस दर्पण के सामने किसी बिंब का, अम, को कहां रखें कि समान साइज का बनेगा। कितना सुंदर क्वेश्चन है। अवतल दर्पण दे दिया है, अवतल दर्पण दे दिया है, और कह रहा है इसका फोकस दूरी जो है, ये जो फोकस दूरी है यहां से यहां तक की 15 सेंटीमीटर है। और कह रहा है कहां रखें कि समान बनेगा, तो भैया सेंटर पे रखेंगे तो समान बनेगा, और सेंटर की दूरी जब ये 15 है तो ये 30 हो जाएगा, इसका मतलब 30 सेंटीमीटर पर रखेंगे समान बनेगा। आंसर बताओ, बताओ आंसर बताओ, चला आंसर। कह रहे हैं चला एक अवतल दर्पण, अ, पर आपतित सूर्य की किरणें दर्पण के सामने 15 सेंटीमीटर दूरी पर अभिसरित होती है। इस दर्पण के सामने किसी बिंब को कहां रखें कि इसका समान साइज का प्रतिबिंब बने, तो ये हो गया तुम्हारा 15 सेंटीमीटर जहां अभिसरित होती है। समान आकार का बनने के लिए सेंटर पे रखना होगा, तो ये 15 है तो ये 30 हो जाएगा। NCERT का सवाल है लेकिन है ट्रिक, ये बन गया सवाल धड़ाक से। आंसर बताओ जल्दी से। 30 सेंटीमीटर, दर्पण से 30 सेंटीमीटर यानी वक्रता केंद्र पर, वक्रता, वक्रता केंद्र पर, वक्रता केंद्र पर रखेंगे तब बराबर आकार का बनेगा, समान आकार का बनेगा। चलो सब देखो धाई से बना दिया। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, एकदम धाई से। जल्दी बता दो चलाए कर आंसर की होगा। NCERT का सवाल तो है लेकिन आपके लिए उतना ही आसान हो कर देंगे हम जितना आसान आप सोचे भी ना होंगे। देख लो, देख लो, देख लो, इन्हें आवा है फिगर को बड़ा कर देते हैं। क्वेश्चन कह रहा है, देखो यहाँ 11 नंबर है, यहाँ 11 नंबर है, ध्यान से देखना, यहाँ चला 11 नंबर है, यहाँ ग्यारह नंबर है, यहाँ एक नंबर है, तो इसका मतलब इसमें उत्तल लेंस होगा तब ना। यहाँ चला ग्यारह है और यहाँ एक है, तो ये ऐसे गया होगा ग्यारह, तब ना ये ऐसे ग्यारह आया होगा। आ, अब ये ऐसे गया होगा तो ये ऐसे चल गया होगा। तो यहाँ चला देख लो, यहाँ एक नंबर है, ये फिगर जब आप देखिएगा यहाँ एक नंबर है, तो ये ऐसे गया है, ग्यारह नंबर यहाँ, ग्यारह नंबर यहाँ है, इसका मतलब ये उत्तल लेंस है। अगर यही अवतल रहता, अवतल रहता मेरी जान, तो ये ग्यारह इधरे ग्यारह रहता तो इधरे ग्यारह रहता, आ ई इधर एक रहता तो इधर एक रहता, जिधर ग्यारह उधरे ग्यारह, जिधर एक इधरे एक, यहाँ ग्यारह इधर ग्यारह इधर है, इसका मतलब उत्तल लेंस है, एक इधर है एक इधर है, इसका मतलब उत्तल लेंस है। आ इधरे ग्यारह इधरे ग्यारह रहता तो इसका मतलब अवतल लेंस हो जाता। तो अब जल्दी से बता दो, जल्दी से आंसर क्या हो जाएगा? अवतल लेंस है, उत्तल लेंस है, D four dog is the right answer. देखो चुटकियों में NCERT चला आप बना पाओगे। हम्म, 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 हम चला खड़े हैं, तू भी पढ़, इसलिए कि तुमको अपना कैरियर बनाना है। और मेरे दोस्त भीड़ तो बहुत है, लेकिन मेहनत करने वाले कितने हैं? बीस लाख फॉर्म गिर जाने से होता है चला, मेहनत तो हजार में नहीं कर रहे हैं बच्चे। आंसर बता जल्द, देख लो, ये ग्यारह नंबर इधर है, ग्यारह नंबर इधर है, इसका मतलब उत्तल लेंस है। और अगर ग्यारह नंबर इधर रहता और ग्यारह नंबर इधर रहता तो अवतल लेंस हो जाता, क्योंकि आपको पता है ना उत्तल लेंस में जो किरण आती है वो इधर चल जाती है, तो ये इधर चल जाती है, तो आंसर हो जाएगा आंसर। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, वाहनों के पीछे दृश्य देखने के लिए, तो सब बना देगा, जल्दी बताओ। वाहनों के पीछे दृश्य देखने के लिए आ, लगे दर्पण की आवर्धन क्या होती है? आवर्धन मतलब वो छोटा प्रतिबिंब देखता है, तो छोटा देखेगा तो ऑब्वियसली एक से कम होगा, बड़ा देखेगा तो एक से अधिक होगा। जल्दी बताओ आंसर क्या हो जाएगा? एक से कम इज द राइट आंसर। ये चीज ध्यान रखना चला, उत्तल दर्पण का उपयोग दो जगह होता है, एगो पश्च दृश्य दर्पण में, पश्च दृश्य दर्पण में, एगो पश्च दृश्य दर्पण में, और दूसरा होता है रोड लैंप में, रोड लैंप में। अब बाद बाकी चला कुछ भी पूछेगा ना, दूसरा होता है रोड लैंप में। अब अवतल दर्पण की अगर हम बात करें, अवतल दर्पण की अगर हम बात करें तो बाद बाकी सभी जगह पर अवतले दर्पण यूज होता है, एकदम ध्यान रखिएगा चला जी। उत्तल दर्पण का दो जगह यूज है, एगो हम पेन का कलर बदल लेते हैं, उत्तल दर्पण, पश्च दृश्य, रोड लैंप, दो जगह। बाद बाकी कुछ भी पूछेगा ना चला तो अवतल दर्पण होगा, बाद बाकी कुछ भी पूछेगा तो अवतल दर्पण हो जाएगा। मेरे दोस्त आप अपने लॉजे में देखिए ना कितना परसेंट लोग पढ़ाई करते हैं, तो देखोगे तो पता चलेगा कि एक परसेंट लोग पढ़ रहे हैं, निन्यानवे परसेंट लोग तो बस दिन काट रहे हैं कि किसी तरह दिन बीत रहा है, और खाली दूसरे पर ब्लेम करेंगे, कभी टीचर पर, कभी अन्य लोगों पर, सब लोगों पर ब्लेम करते रहेंगे, बुक्स पर ब्लेम करेंगे, लेकिन पढ़ेंगे नहीं। आंसर बताइए, वाहनों के पीछे दृश्य देखने के अभी देखिएगा आपके लॉज में बहुत सारे लोग बर्तन उर्तन धो के और खाना वाना बना लिए होंगे, अभी लंबा लंबा छोड़ रहे होंगे, लंबा लंबा, आप देखिए एक बार बाहर निकल के एकदम लंबा लंबा छोड़ रहे होंगे, पढ़ नहीं रहे होंगे। बहुत कम बच्चे होते हैं चला जो पढ़ाई करते हैं। कितने लोग मानते हैं चला कि आपके अगल बगल में लोग या तो लंबा लंबा छोड़ रहे हैं या तो सो गए हैं। आ कितने लोगों के बगल में लोग जो है एकदम सिंसियरली पढ़ाई कर रहे हैं, एकदम सिंसियरली पढ़ाई कर रहे हैं, तो कृपया नौ टाइप कीजिए। देखिए अभी तुरंत रिजल्ट पता चल जाएगा। या तो एकदम बकवासगिरी कर रहे हैं या कुछ भी उल्टा पुल्टा कर रहे हैं तो आठ टाइप कर जाए। कितने लोगों के बगल में बच्चे पढ़ रहे हैं, एक बार नॉट एकदम सिंसियरली बैठ के पढ़ रहे हैं, नौ टाइप कर दीजिए। चलो हमेशा ध्यान रखिएगा, छोटा प्रतिबिंब आवर्धन एक से छोटा, बड़ा बराबर प्रतिबिंब आवर्धन एक के बराबर, और बड़ा प्रतिबिंब आवर्धन एक से बड़ा, इज द राइट आंसर. देख लो सब आठे आठ है, क्या बोले तुमको हम, एकदम सब आठे आठ होगा। चला ये इतना आसान है। परावर्तन का नियम लागू होता है सब तरह पर, सभी दर्पण पर, किसी भी छोटा बड़ा रुखड़ा किसी भी प्रकार का दर्पण होगा। देख लो सामने है, आठ की संख्या नब्बे परसेंट से भी ज्यादा होगी। देख लो आंसर बताओ। कहते परावर्तन का नियम लागू होता है केवल समतल दर्पण, केवल अवतल दर्पण, केवल उत्तल दर्पण, सभी प्रकार के दर्पण पर परावर्तन का नियम जो कहते हैं ना, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, इस सब प्रकार के दर्पण पर लागू होता है। आंसर बता दो, व्हाट इज द आंसर. कहता है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसके द्वारा अनंत पर स्थित किसी बिंब का प्रतिबिंब अत्यधिक छोटा बनेगा? बताओ आंसर। अनंत पर किसी में भी रहेगा ना तो छोटे बनेगा, ये ध्यान रखना। अनंत पर खाली समतल दर्पण छोड़ के, अवतल दर्पण, अवतल लेंस, उत्तल लेंस, किसी पर भी रहेगा तो अनंत पर रहेगा, छोटा प्रतिबिंब बनेगा। ये ध्यान रखना, अनंत पर किसी
अरे राजू बेटा, तूने।
माने का कारण है अपवर्तन। देख लो, ये हमेशा ध्यान रखना, अपवर्तन, अपवर्तन का जो एग्जाम्पल है, जितना ऊपर उठा हुआ है, जैसे पानी में मछली ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है या प्रतीत होने वाला है, या इस सब एग्जाम्पल अपवर्तन का है। कहते तारे टिमटिमाते हैं, टिमटिमाते प्रतीत होते हैं, अपवर्तन। आंसर बता दो, देखो कहीं है, कहीं होगा, है यहाँ है अपवर्तनांक। अपवर्तन निर्भर करता है अपवर्तनांक पे कि कोई माध्यम सघन है या विरल है, ये ध्यान रखना हमेशा। अपवर्तन ऊपर उठा हुआ या प्रतीत हो रहा है, सब अपवर्तन। अपवर्तन निर्भर करता है अपवर्तनांक पे, अपवर्तनांक निर्भर करता है सघनता और विरलता पे। कोई माध्यम सघन या है से विरल में या विरल से सघन में प्रकाश जाएगा। तारों का रंग किसका सूचक है बताओ, ये क्वेश्चन थोड़ा दे देते हैं। तारों का रंग किसका सूचक है, ये क्वेश्चन है चला आपका, तारों, तारों का रंग किसका सूचक है? पहला है ताप का, अ, ताप का, और दूसरा है, अ, आकार का। जल्दी बताओ आंसर। तारों का रंग किसका सूचक है, ताप का या आकार का?
ताप का।
जल्दी बता। तारों का रंग जो है मेरे दोस्त ताप का सूचक है। तारों का रंग किसका सूचक है? ताप का सूचक है। आंसर यानी और एक क्वेश्चन, देखो कितना सुंदर क्वेश्चन है, NCERT एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है। कहते हैं कक्षा में सबसे पीछे बेंच पर बैठा कोई विद्यार्थी श्याम पट पर लिखे अक्षरों को तो पढ़ सकता है, श्याम पट पर जो अक्षर है उसको पढ़ लेता है, श्याम पट पर जो अक्षर है उसको पढ़ लेता है, इसका मतलब दूर का उसको दिख रहा है। करा परंतु पाठ्य पुस्तक के अक्षर को नहीं देख पा रहा है, इसका मतलब नजदीक का नहीं दिख रहा है, निकट, निकट नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, इसका मतलब कौन दोष है?
मतलब निकट दृष्टि दोष।
इसका मतलब दूर दृष्टि दोष है।
परसों।
निकट नहीं दिख रहा है, इसका मतलब दूर दृष्टि दोष है। चलो इसको यहाँ खींच के ले जाते हैं। निकट का नहीं दिख रहा है और निकट का मेरी जाने मोहब्बत नहीं दिख रहा है, इसका मतलब दूर दृष्टि दोष है, दूर दृष्टि दोष है। और दूर दृष्टि दोष है मतलब इसका उपचार होगा कौन लेंस से? उत्तल लेंस से। और इसमें जो मामला है निकट का नहीं ना दिख रहा है, इसमें जो मामला होगा आंख का, ये कुछ ऐसा होगा कि इस पर जो निकट से आती हुई किरणें होंगी, निकट से आती हुई किरणें होंगी, अगर आप पढ़े होंगे हमसे तो हम बताते हैं निकट से आती हुई किरणें फाड़ के बाहर निकल जाएगी, फाड़ के। देखो निकट किधर गया, अक्षरों को नहीं देख पाता, निकट दृष्टि दोष, निकट का नहीं दिख रहा है, तो निकट का नहीं दिख रहा है इसका मतलब दूर दृष्टि दोष। आज दूर दृष्टि दोष में तो निकट से ही आएगा, तो निकट से आएगा तो फाड़ के निकल जाएगा। आंसर बताओ। अब देखो क्या है, विद्यार्थी का नेत्र निकट बिंदु उससे दूर हो गया है, विद्यार्थी के नेत्र का निकट बिंदु उसके पास आ गया है, उसके पास आ गया है, का दूर बिंदु उससे दूर हो गया। बता जल्दी से आंसर क्या होगा, ए की बी की सी? आंसर बताओ जल्दी से, देख लो। ई विद्यार्थी का जो नेत्र का निकट बिंदु है, ये जो निकट बिंदु है ये यहां होना चाहिए था, अब यहां से ये दूर हो गया है तो पीछे चला गया, तो आंसर बता दो जल्दी से क्या हो जाएगा? A for apple, A for apple is the right answer. दूर दृष्टि दोष कहते हैं, देखो अक्षर नहीं पढ़ रहा है, पुस्तक का अक्षर, इसका मतलब निकट नहीं दिख रहा है, निकट नहीं दिख रहा मतलब दूर दृष्टि दोष। और दूर दृष्टि दोष मतलब उत्तल लेंस। आज चला इसमें होगा क्या, निकट से जो आने वाली किरणें हैं वो फाड़ के निकल जाएगी, मतलब दूर चली जाएगी। आंसर विद्यार्थी का नेत्र का निकट बिंदु उससे क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। Is the right answer, is the right answer. हाँ, हाँ, बस पंद्रह से बीस मिनट और चला, कंप्लीट कर देंगे हम लोग। कितना टाइम हुआ है? ग्यारह बजने वाला है, कोई बात नहीं। ग्यारह बजने वाला है कि बारह? कितना बजने वाला है?
ग्यारह बयालीस बारह बजने वाला है, कोई बात नहीं। आवा हो राजा, नीला दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण। ये ध्यान रखना चला, सूर्य जो है, सूर्य सूर्य के लिए हम कुछ चीजें बताते हैं। लाल दिखाई देता है, सूर्य लाल दिखाई देता है प्रकीर्णन के कारण, प्रकीर्णन के कारण। अब बड़ा दिखाई देता है अपवर्तन के कारण, बड़ा ही दिखाई देता है अपवर्तन के कारण। आ नहीं, इसमें अगर हम कहते हैं समुद्र के, के जल का रंग नीला, देखो आसमान, आसमान आ पानी, आ सूरज लाल दिखता है प्रकीर्णन के कारण, यही ना। आ सूर्य लाल, सूर्य लाल, ये तीनों एग्जाम्पल का आंसर होगा प्रकीर्णन। आसमान, पानी और सूरज लाल प्रकीर्णन के कारण, आंसर मार। कभी कभी दिखाई देता है व्यतिकरण, कभी कभी पैर चला हमरो दर्द कर रहा है, लेकिन लक्ष्य ले लिए है ना कि पढ़ाएंगे 130 क्वेश्चन तो पढ़ाएंगे। बता जल्दी से, कहता है आसमान का रंग नीला, पानी का रंग नीला, सूर्य लाल प्रकीर्णन के कारण। आ कहेगा सूरज लाल दिखता है प्रकीर्णन, लेकिन बड़ा दिखता है अपवर्तन के कारण। जल्दी से लिख लो, ये चला फिर ये कंटेंट तुमको कहीं मिलेगा नहीं। हम्म, मेरे दोस्त आप ये हर एग्जाम के लिए लाभदायक है, जो समझ लो जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वही हम आपको पढ़ा रहे हैं। अच्छा, हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ही तो एकदम याद रखना, हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये सब एकदम पूछा हुआ क्वेश्चन है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन is the right answer. Answer क्या हो जाएगा? प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकीर्णन का मतलब होता है प्रकाश का क्षय। आसमान नीला दिखेगा, पानी नीला दिखेगा, सूर्य लाल दिखेगा प्रकीर्णन के कारण। किसके कारण? प्रकीर्णन के कारण। और सूर्य लाल दिखेगा प्रकीर्णन के कारण, बड़ा दिखेगा अपवर्तन के कारण। अब हीरा पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित है। हीरा किस पर आधारित है? चला पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित है। अगला प्रश्न, सर्च लाइट का परावर्तक कौन होता है? हम थोड़ा बोले थे, एक ही चीज ध्यान में रखना चला, क्या ध्यान में रखना? अवतल की उत्तल? उत्तल दर्पण में एगो है पश्च दृश्य दर्पण, एगो है चला पश्च दृश्य दर्पण, आ एगो है रोड लैंप, रोड लैंप। आ इसके अलावे कुछ भी पूछ दे, बाद बाकी कुछ भी पूछ दे, बाद बाकी कुछ भी पूछ दे तो अवतल दर्पण मार देना। बेलनाकार दर्पण हो का यूज नहीं है, बेलनाकार लेंस का यूज है। और समतल दर्पण में ध्यान रखना, काल्पनिक, काल्पनिक पूछेगा चला महा भी आए, काल्पनिक बराबर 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 आ, सीधा और पार्श्व उल्टा बनता है, पार्श्व उल्टा बनता है। काल्पनिक बराबर सीधा और पार्श्व उल्टा बनता है।
आंसर, पश्च दृश्य दर्पण में और रोड लैंप में अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, बाद बाकी सब में अवतल दर्पण। तो ये देखो सर्च लाइट जो है बाद बाकी में आ गया, बाद बाकी में आ गया, अवतल दर्पण मार दीजिए। और समतल दर्पण में काल्पनिक बराबर सीधा और पार्श्व उल्टा प्रतिबिंब बनता है। काल्पनिक बराबर सीधा और पार्श्व उल्टा प्रतिबिंब बनता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा, उत्तल दर्पण, पश्च दृश्य दर्पण या रोड लैंप में उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण में बाद बाकी सब में हो जाएगा चला अवतल दर्पण। आंसर, कितना लोग चला अभी भी हिम्मत कर रहा है कि हम सर पढ़ लेंगे 20 मिनट 25 मिनट और आठ टाइप करो। जब हिम्मत टूट गया है कृपया नौ टाइप करो। हा, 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 हा। हेने और एक क्वेश्चन, आई क्वेश्चन नंबर चलवा धाई से बना देगा, अभी तुरंत सिखाए हैं। यदि किसी अवतल दर्पण में आपतन कोण 30 डिग्री हो तो परावर्तन कोण भी 30 डिग्री होगा। परावर्तन का नियम है आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होगा। एकरा छोड़ेगा हमारा चलवा, एक चम्मच टेढ़ा दिखाई देगा। अभी तुरंत न बोले, प्रतीत होता है जितना वो सब अपवर्तन है, जितना प्रतीत होता है टेढ़ा दिखाई देता है, ऊपर उठा प्रतीत होता है, सब अपवर्तन है। और अपवर्तन जो है ये अपवर्तनांक में अंतर के कारण होता है। अपवर्तनांक जो है ये सघनता में अंतर के कारण होता है, ये ध्यान रखना चला, कभी कभी दे देता है आंसर। हम्म, प्रॉमिस करना बहुत आसान है, निभाना बहुत मुश्किल है। पिताजी से भी प्रॉमिस करके आए थे आप कि हम पढ़ेंगे, हम कुछ करेंगे, और निभा लेकिन नहीं पाए। तो जो नहीं निभा पाए उनके लिए, जो निभा पा रहे हैं वो तो चला महान।